मोदी जी इस देश को बहुत आगे ले गए हैं और मोदी जी को इस देश को और आगे ले जाना है किसी भी प्रकार की कोई कन्फूजन भारती जनता पार्टी के कोई क्वाटर में नहीं है मोदी जी ही 29 तक निफूट तो करेंगे और मोदी जी आने वाले चुनाव का भी निफूट करेंगे अगर इनकी सरकार बनी तो पहले अगले दो महिने में योगी जी को निफ्टाएंगे ये और उसके बाद मोदी जी के सबसे खाद अमिठ शा को ये प्रधान मंतरी बनाएंगे इंडी एलाइंस के जितने भी चट्टे बट्टे हैं उस अभी को मालूम है कि हम 400 पार करने जा रहे हैं मोदी जी तीसरी बार इस देश का प्रधान मंतरी बनेगे मैं देश की जनता के सामने स्पष्ट करना चाहता हूं कि भाजपा के संविधान में इसा कोई प्रोविजन नहीं है मोदी जी ही 29 तक नित्रूत्तों करेंगे इंडी एलायंस के लिए कोई अच्छा समाचार नहीं है उनको खूस होने की जबिरत नहीं है अगर इनकी सरकार बनी तो पहले अगले दो महिने में योगी जी को निप्टाएंगे ये और उसके बाद मोदी जी के सबसे खास अमिच्छा को ये प्रधानमंतरी बनाएंगे देखिए इस देश की जनता पूर्वा हो पस्चिम हो उत्तर हो दक्षिन हो या नौर्थीष्ट हो हर कौने में मोदी जी के साथ प्रचंड समर्थन के साथ खड़ी है इंडी अलाइंस के जितने भी चट्टे बट्टे हैं वो सभी को मालूम है कि हम 400 पार करने जा रहे हैं मोदी जी तीसरी बारिस देश का प्रधानमंतरी बनेंगे मैं देश की जनता के सामने स्पष्ट करना चाहता हूं भाजपा के समविधान में इसा कोई प्रविजन नहीं है मोदी जी ही 29 तक नित्रूत तो करेंगे और मोदी जी ही आने वाले चुनाव का भी नित्रूत तो करेंगे इंडी एलायंस के लिए कोई अच्छा समाचार नहीं है उनको खूस होने की जरूरत नहीं है उनको ज्यादे परिश्रम करना चाहिए ब्रश्टाचार बंद करना चाहिए और लोगों के प्रति साहनूबुती और समवेदन सिल्तास के साथ काम करना चाहिए इसकी जगे इस प्रकार के जूठे ब्रह्म फेला कर वो चुनाव नहीं जीत सकते मोदी जी इस देश को बहुत आगे ले गए है और मोदी जी को इस देश को और आगे ले जाना है किसी भी प्रकार की कोई कन्फूजन भारती जनता पाठी के कोई क्वाटर में नहीं है इस देश की जनता को सपश्ठोना चाहिए